शतरपुर जिले की नोगाउं छेत के गर्रोली थाना प्रभारी माद भी अगनोत्री की चर्चा पूरे जिले में हो रही है और हो भी क्यों ना माद भी पिछले दो दिनों से भूंके लोगों को उपलब्द करा रही है खाना पीना पूरे देश में भ्यानक रूप ले चुका कोरोना बारिस की बीमारी की रोक थाम के लिए शतरपूर कलिक्टर एवं पुलिस अदिच्चक द्वारा जिले की सीमाएं सील कर दी गए हैं लेकिन इस कारवाई से कई लोग बुरी तरह से फसे हुए हैं जिनको कहीं भी खाने पीने का सामान नहीं मिल पा रहा है थाना प्रवारी माधवी ने मानोता की मिसाल पेस करते हुए अपने फर्ज को बाख खुबी नभाया MP7 News के लिए मुम्ताज खान हार्वार Di gyda – Qisar Ahmed. कहा只 you? Jilia और मुतर पड़ सको किया क्रों कर दे हैं हैं? कहां से कहा खार रही हैं गहां लेके यह था थी? इनको लेकर जा रहा था पर महीं हैं Sitar Erg Formal शितातने गांबेशा यह लिए थी? अपकी बोडर पे आपकी बच्कों नहीं रोका गया चेकिन नहीं हे लिए जो चार दिन में वो था ना अरे वो इतवार को कर्फू था तो उजञ धिन कर्फू आ हमको रूपका बाद मरात में हमको निकाल दिया हुँछ क्या तॉम लोग कहीं चेकिन की गई है गया डर्जेश यहां कब से रुके हुआ यहां कब से रुके हुआ इस जगर पर चार बजे से रुगए क्या कहा गया यहां पर वहां करा कि हम नहीं जाने देंगे हम कहां जाएंगे हम तो सिदार देंगा जाएंगे हैं लेकिन यहां से तो जाने नहीं दे रहा है फिर आप कौन सा रूप आई है कि शुक्रवार को निकली है वहां से और ये इनको उत्तर प्रदेश बस की जो गोरफपूर के पहले जिला पता है तो बहां जाना है ये भटकते भटकते यहां तक पहुंचे हैं चुकि बाडर सील हो चुकि है लॉकडाउन चल रहा है बरिश अधिकारियों के आदेश मांग दर्श में हमने उनको सैनेटाइजर करके उनके हाथ लवा कि जो हम प्रकॉशन अपने लिए अपने बचाओ के लिए और उनके बचाओ के लिए सकते थे वो हमने लिए उनकी मेडिकल पीम के मैंने चैक परवाया वो लोग प्रक्षित हैं मतलब ऐसा कोई करोना के सिं तो उनको नहीं अलाओ करते